मद्य प्रदेश के सीएम कौन होंगे इसको लेकर आज फैसला हो जाएगा नमस्कार आप देखरें खबर बिबाग और मैं हूँ आपके साथ सुप्रिया सिन्हा काफी दिनों से ये मंतन चल रहा है कि आखिर मद्य प्रदेश में सीएम कौन होंगे सीएम चेहरे को लेकर काफी सारी चीज़े सामने आ रही है बहुत सारे ऐसे नाम है जो सामने आ रहे है तो आज विधैक दल की बैठक है जिसमें यह फैसला ले लिया जाएगा कि मद्य प्रदेश के सीएम आखिर होंगे बार भाजबा दिगजों के मताबिक इस बारे में सीएम की घोषना के लिए आने वाले परिवेक्ष को वसीएम बनने वाले नेता को भी अभी तक यह नहीं पता है कि आखिर सीएम होगा कौन सबसे पहला नाम तो खुद सीएम शिवरासिंग चोहान का ही है वरतमान में ये सीएम हैं और उन्हें बदलने के स्थिती में कुर्सी के करीब घूमते चेहरे बहुत सारे आ रहे हैं कहा जा रहा है कि सीएम शिवरासिंग चोहान लाडली बेहनों के पहली पसंद हैं जिसकी वज़ह से भी उन्हें फिर से सीएम मना जा सकता है दूसरा नाम सामने आ रहा है प्रहलाथ सी पटेल का OBC चेहरा हैं OBC शिवरासिंग चोहान को बदलने के सिथी में इन्हें आगे माना चा रहा है अगर बात करें की ताकत की तो केंदर की गुडबुक में इनका नाम शामिल है और अगर बात करें की कमजोरी की तो RSS की गुडबुक में ये शामिल नहीं है तीसरा नाम सामने आ रहा है जोतिर रादित्य सिंधिया का राजस्थान में वसुंधरा राजी को सीम नहीं बनाए गया जिसका सीधे लाब जोतिर रादित्य सिंधिया को हो सकता है अगर बात करें इनकी ताकत की तो नरेंदर मोदी की पसंद है और अगर कमजोरी की बात करें तो RSS वक कई ऐसे नेता है जो की इनको CM बनाने पर सहमत नहीं है चोथा नाम सामने आ रहा है नरेंदर सीन तोमर का समान्य वर्ग से शुवरा सिंग चोहान इस नाम पर सहमती व्यक्त कर सकते हैं लेकिन वहीं अगर इनकी ताकत की बात करें तो RSS की गुडबुक में इनका नाम शामिल है और अगर इनकी कमजोरी की बात करें विधान सभाज चुनाओ के दोरान बेचे का एक वाइरल वीडियो हुआ था जो एक वज़ा हो सकता है उन्हें सीन नाम बनाने की पांचवा नाम के अलाश विजेवर्गिये का है मालवा निमाड में खासा प्रभाव है इनका भाजपा कारिकरताओं की भी पसंद है आठ साल बाद फिर से विधाय का चुनाओ लड़कर ये लोटे हैं अगर बात करते हैं इनकी ताकती तो अमित शाह के करीबियों में शामिल है ये और अगर बात करें की कमजोरी की तो अत्यांत मुखर वो बोल्ड स्वभाव के हैं तो ऐसे ही ठबरों से अब देट रहने के लिए हमारे चानल ठबर जिबाव को सब्सक्राइब कर लीजी वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजे सब्सक्राइब कर लीजे और शेर कर दीजे